भारत और अस्टेलिया के बीच बॉर्डर गवस की ट्रोफी का पहला मुकावला गुरुवार से सुरू हो रहा है नागफुर में होने वाले इस मेरेज के लिए भारते टीम का चैन कप्तान रोही सर्मा और कोंच राहूल के लिए असान नहीं होगा यह स्रेज वीशु और सुर्क मर्यादो सुवम गिल की संदार फों में कप्तान रोहिट को चिंगता में डाल दिया है वही कुल्डीप यादो की संदार वापसी ने इस्पीनर गिंदबाजी में भी कड़ा मुकाबला कर दिया है अब जटेजा और आस्वीन के साथ तीसरे इस्पीनर की जगव के लिए च्छर पतेल और कुल्दी प्यादो के बीच कडा मुकाबला होगा कप्तान रोहित सर्मा को पारी की सुरूद करना तैया है लेकिन उनके जुरिदार के रूप में उपकातान राहुल और सुहंग गिल की संदार फों में है तो वहीं उपकातान राहुल को भी टीम स बाहर नहीं किया जा सकता है ऐसे में रोहित और आहुल के पारी की सुरात करने के संभावना अधीक है जब कि गील को मत करमें बलबाजी के लिए भेजा जा सकता है लांकि वहां भी उनके और सुर्क मर्यादों को जगह दी जा सकती है लेकिन गील के पास टेस्ट मैच का उनु है रिसर पंद के चोटिल होने के बाद टीम में विकट की बर की जगह भी खाली है किसान किसान या केस भारत को पंद की जगह खिलाया जा सकता है हलांकि किसान ने बंगला दसे क्लाब 12 सतक लगाया था और वह बाएंहत के बलबाज सिर्फ जटे जा है उनकी अलावा चोथे नवर पर इसमीद खिलेंगे गिंद बाजी में कप्तान कमीन्स के साथ अश्टार को नाथन लियों की जगह पक्की है दोस्तों अगर आभी किर्के दिखना पसंद करते हैं तो हमारे इस योटूब चैनल अपना कपकाप जड़ूर सब्सक्राइब करिएगा